नमस्कार दोस्तों तो अभी बात कर लेंगे कि गुली डंडा और गेहूं के बीच में आपको किस तरह से डिफरेंस पता करना है कि ये पोधा गुली डंडे का है और ये वीट का है या गेहूं का पोधा है क्या होता है कि जब 20 से 21 दिनों के बाद घास उगना शुरू हो जात होता है जातर घास जो होता है वह होता है गुली डंडा ठीक है अभी गुली डंडा देखने में तो जैसे गेहूं होती है उसी के तरह होता है लेकिन इसमें कुछ डिफरेंसिस होते हैं अगर कोई किसान ध्यान ध्यान देगा तो उसको ये फरक नजर आ जाएगा तो चलिए अभी इसी के बारे में बात करेंगे गुली डंडा को हमारे भारत में और नामों से भी जाना जाता है जैसे मंडूसी हो गया मंडूसी या फिर गेहूं के मामा ये भी इस नाम से भी ये प्रचली थै घास और गेहूं के मामा के साथ अगर इंगलिश में बात करें तो इसका नाम है फलेरिस माइनर ये इसका साइंटिफिक कनायम है या विगैनिक नाम इसको कह सकते हैं ये इसको इंगलिश में कैनरी ग्रास भी बोल देते हैं यह सारे इसी के नाम है गुलिडणंडा इसको मुजबी बोल देते हैं ठीक है दोस्तों तो अभी हमने इन दोनों के वीच में अगर डिफ्रें ni की बारे में इनके फरक के बारे में देखना है तो हमें ध्यान देना होगा क्योंकि शुरू के जो जैसे शुरुआती दोर में इन दोनों में फर्क करना थोड़ा डिफिकल्ट है ठीक है तो हमें थोड़ा ध्यान से देखना होगा पहले ही जो आपको डिफरेंस देखना है ठीक है तो वो है इसके जो बेसल नोड आप यहां पर ध्यान देना इसको यह थोड़ी आपको pinkish या reddish color की दिखाई देगी और जो गेहुं है यहां पर सामने यह वाला पोदा यह गेहुं का है आप इस पर ध्यान दो इसका जो बेसल नोड है या बेसल जो बिल्कुल बेस के उपर जो नोड है न वो white color की है यह वाइट है यह स्फेध है इसकी पिंकिश होती है और इसमें जब आप इसको उखाड के भी देखेंगे तो इसके जो रूट टिप्स है नहीं जो रूट है उसकी बिल्कुल टिप के उपर आपको रैडिश टिंज दिखाई देगी मनले रैडिश कलर का दिखाई देगा एक कौन सा कहुंका पोदा है ठीक है तो और अभी हम और इमेजिस या फौटोज देखेंगे जिस्से हमें और क्लिए हो जाए मजा कि कौन सा मत्रै तो चलिये दौसतों अगली मेजेस को देखते हैं यहां पर आप देखिए यह जो पोदा है इसमें आपको यहां पर यह वाला portion दिखाए दे रहा है इसको बोलते हैं legule ठीक है और यह जो legule है इसकी जो length है मतलब इसके जो length कहलो आपकी लंबाई वो गेहूं के पोदे से ज़्यादा होती है गेहूं के पोदे में भी ऐसा होता है legule लेकिन वो कम होता है ठीक है अभी यह जो पोदा है यह हमारा किसका है यह देखिए आपको 18C दिखाई दे रही है radish तो यह किसका पोदा है guliran देगा यह flairish miner ठीक है next photo देखते हैं आपको और clear हो जाएगा इससे ठीक है यह देखिए दोस्तों यह यह भी एक legule यह जब आप पत्ते को पत्ते को हटाएंगे न राइट करेंगे तो आपको यह दिखाई देगा इसी को legule बोलते हैं जो भी हमने पिछली photo में भी देखा ठीक है तो अभी next चलते हैं और यह भी उसी की photo है यह legule आ गया ठीक है अभी तक किसकी photo चल रही है यह गुली डेंडे की अपको जब गहूं आएगा तो आपको साफ नजर रहे यह भी एक गुली डिंड है ठीक है यह यल्व इस लिए क्योंकि स्प्रे क्यों या 13 नो में करते हो यह अब यल्व हो गया है ठीक है यह भी वही है यहां पर देखे आप professionals है ठीक है दोस्तों आपको ज़्यादः फो प्रोट्स दिखाने का मकसिद यह कह आ आपको बिल्कुल हो जाएगे कौन सा पोदा क्या है ठीक है अब ये फोद देखो ये पोदा लग गया ये है गेहूं का पोदा अब गेहूं के पोदे में क्या है अब यहां पे देखो आप जो ये लिग्यूल है इसमें बिल्कुली छोटा सा लिग्यूल है ज़रा सा ठीक है जो ये वाइट सा नि आरई सी ले औरिकल और ये जो आप ये हेरिश इस्ट्रक्चर्ट देख रहे हैं यांप ये वाड़ जो basil नोड़ वो हती है radish ठीक है दूसरा हमने बत लगाया कि जो ligule है वो इसमें ज़ादा लंबा होता है lengthwise ज़ादा होता है ठीक है और third हमने auricle देखा जो auricle है वो सिरफ गेहूं के पोधे में होता है Gul didado के पोधे में यह नहीं होता ठीक है यह तीन major differences है दोस्तों यह आपको अगर यह clear होगे तो अपने हाँ पी आपको पता लगा लिया तो आपको काफी असानी होगी ठीक है अब यह देखे गेहूं का बोदर दिखाई दे रहा है ठीक है अब इस इतने portion को बताओं क्या बोलते हैं आपको scientific language में इसको बोलते हैं लीफ ब्लेड दोस्तों आप थोड़सा आप information कठी कर लीजिए तो आपको और असान क्यों होगे ठीक है अब अब जो यह portion है इसको बोलेंगे लीफ शीथ ठीक है अब इन दोनों के बीच में जो portion बचाना यह तो आगया हमारे जो side side से है दोनों तरफ से यह आगया ओरिकल जिसके साथ में महले हेर भी structure भी साथ में बाहर को हेर निकले हुए है या बाहर निकले हुए है ठीक है अब जो यह white सा है यह हमारे का इसकी लेंथ कम होती है इन कंपारिजन टू गुली डेंडा गुली डेंडा में इसकी जादा लेंथ होती है ठीक है दोस्तों तो यह difference आपको अभी तो काफी clear हो जाए अब यह देखिए फोटो बहुत अच्छी है यह ग्यों कप होता है और इसमें यह पास से फोटो तो इस यह लिग्यूल यह देखिए साइड को यह ओरिकल आ गया ठीक है दोस्तों और यहां पर यह भी आप देखिए अब तो काफी clear आपको हो गया होगा ठीक है अब देखिए अब यह इसकी जड़ें धो दी है जो यह गुली रंडे का पोता है यह पूरा ना इसको हमने साफ कर जीज़ें की जड़ों को तो आपको रैड इस्टेंज यह दिखाई दे रही है यह गहम को पोदे में नहीं होती यह सिर्फ इसी के पोदे में है यह देखिए आपको यहां पर यहां पर अभी काफी मेजीज हैं जिससे आपको clear हो जाएगा यह सारा ठीक है यह देख इसको ऐसे नजर आ रहा है इसमें रेड इस्टेंज आप अभी फोटो में इच्छी तरह से नहीं दिखाई दे रहा है यहां पर लेकिन फिर भी जड़ों के पास तो दिखाई दे रहा है यह थोड़ी sunlight में खीची गई फोटो है तो इसमें दिखनी रहा भी सा जब आपको केट में से उखाड़ेंगे इसको अपने आप आपको साफ नजर दिखाई देगा है साफ दिखाई देगा यहां पर देखिए तो दोस्तों यह वाली फोटो देखिए आप इसमें देखिए इसका बीज है मन्डूसी का बीज है यह फलैरिस माइनर का बीज है और इसका बेस राइट है पूरा बेसल नोड इसका तो दोस्तों अब यह सारी फोटोस की इची है ठीक है आपको सिर्फ समझाने के लिए आपको अगर पता लगया है तो बहुत अच्छा लेकिन अगर आपको नहीं पता लगया फिर भी आप कमेंट कीजिए कि क्या बात नहीं समझाई है ले से आपको उसी का औरीकल देख लीजिए औरीकल है जो उसकी लेंध ज्यादा होगी मंदूसिमें ठीक है और एंध कम होगी और तीशता की जगा यहां पर लीची लाएगा लीजी लोग है और औरिकल है जो वो मंडूसी में होता ही नहीं है जो यह यह लाइक स्टेक्चर बाहर की तरफ होते है न वह आपको बताया है ठीक है वो औरिकल नहीं होता इसमें तो दोस्तों मोटा मोटा आपको देखना है तो आप सिरफ जाएए खेतों में और गुली रेंडा को भार से अगर लगता है आपको यह गोली रेंडा है तो उसको खाड़िये और उसके जो रूट है उस पर देखें कि बेसल रूड़ हमकी नहीं ठीक है अगर पिंगिश है तो वह गता यह यह देख यथा गिली रेंड कप होद है यहां पर यह गुलिरंडे को बुद्ध है यह है ना इसकी रेड इस्टिंज आपको अगर दिखाई दे रही हो स्क्रीन के उपर इसमें औरिकल नहीं होता है ना यह देखे आप औरिकल नहीं है इसमें चलिए दोस्तों अभी के लिए इतना ही अगर आपको समझा गया है तो ब आतियों के साथ इसको शेयर करें आपने फार्मर दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसका फाइदा मिल सके तो नहीं शक्र दोस्तों अभी के लिए